हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत है आपका target with Alok online institute में। आज हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर का सेकंड लेक्चर पढ़ेंगे। इसके पहले फर्स्ट लेक्चर मैंने आपको दिया है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है ना, क्योंकि बहुत सारा कॉन्सेप्ट आपको मिलने वाला है। और आज के भी लेक्चर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और ट्रिक्स क्वेश्चंस होंगे, ठीक है ना। इससे आप ये जान जाएंगे किस तरीके से प्रिपरेशन करना है। और जब बैच स्टार्ट होगा 18 मई से, तो फिर हम लोग रेगुलर ज़बरदस्त तरीके से लगेंगे, ठीक है ना। ये तो डेमो क्लास है जिससे आप ये जानें कि किस तरीके से क्वेश्चन बनता है और कैसे हम कॉन्सेप्ट को भी तैयार करें और फिर कैसे ट्रिक का यूज कर लें। इसलिए ज़रूरी है ना, क्योंकि कॉन्सेप्ट के बगैर तो ट्रिक आना ही नहीं है। पहले हमें कॉन्सेप्ट पता होता है तब जा कर के हम ट्रिक का यूज कर पाते हैं। और कॉन्सेप्ट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको भी मास्टर बनना है भाई। तो अगर कॉलेज में जाएंगे तो कॉलेज में जाने के बाद वहाँ ट्रिक डायरेक्ट बता देंगे तब तो बच्चा परेशान हो जाएगा ना कि सर ट्रिक से कैसे काम चलेगा, मैं कैसे जान पाऊँगा। तो ज़रूरी है कि पूरा कॉन्सेप्ट भी पहले पता हो आपको। और ट्रिक इसलिए ज़रूरी हो गई बच्चों क्योंकि हर हाल में हमें TGT/PGT को क्वालिफाई करना है, मास्टर बनना ही है, अध्यापक बनना ही है। तो फिर 125 क्वेश्चन करने के लिए हमें स्पीड तो बढ़ानी होगी ना। और स्पीड बढ़ाने के दो ही तरीके हैं, या तो ज़बरदस्ती स्पीड होगी, आप कॉन्सेप्ट पूरा लिख करके भी कर ले जाएं तो बहुत अच्छा ही है फिर तो, या फिर कुछ ऐसा ट्रिक मिल जाए, शॉर्टकट मिल जाए कि हमें आता तो पूरा है लेकिन उस शॉर्टकट का यूज करके हम जल्दी कर ले जाएँ, ठीक है ना। सर जो एक हो चुका पहले, जो इसके पहले वीडियो मैंने दिया हुआ है, तो उसमें मैंने जो है आयोटा से रिलेटेड कॉन्सेप्ट बताया था और बाकी जो है पूरे कॉम्प्लेक्स नंबर के सभी क्वेश्चन मैंने सबमिट कर दिए थे, जिसमें से कि, अ, प्रॉपर्टीज़ ऑफ आयोटा भी था साथ में, इसके साथ जो है प्रॉपर्टीज़ ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर भी था, मॉडुलस आर्गुमेंट भी था, ठीक है ना, और साथ में क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी भी था, कुछ एंथ रूट्स ऑफ यूनिटी के भी क्वेश्चन थे। लगभग मैंने सभी कुछ कंप्लीट किया था कि जैसे एक बार अच्छी तरीके से आप जानें, ठीक है ना, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर से एक बेहतरीन तरीके से इंट्रोड्यूस हो आप कि किस तरीके से कॉम्प्लेक्स नंबर में हम बेहतर कर सकते हैं। बहुत अच्छा टॉपिक भी है, ठीक है ना, बहुत सारे क्वेश्चन से भी इसके आते ही आते हैं, ठीक। तो आज हम लोग उसी जो है सीरीज में नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करते हैं, ठीक, कॉम्प्लेक्स नंबर का lecture 2, complex number lecture 2। अब इसमें स्टार्ट करते हैं हम लोग उसके नेक्स्ट सेशन का पार्ट, ठीक है ना। आयोटा के बाद हम लोग जब आएंगे तो आयोटा से रिलेटेड मैंने काफ़ी चीज़ें बताई थी, लेकिन उनमें से पहले एक बार मैं थोड़ा सा रिवाइज कर देता हूँ एक न्यू क्वेश्चन लेकर के जो TGT/PGT में बहुत बार पूछा गया है, ठीक है ना, और शायद इस क्वेश्चन को आप लोगों ने किया भी होगा, ठीक। और कुछ डिफरेंट तरीके से मैं इसको यूज कराता हूँ जैसे कि आप जल्दी कर सकें इसे। क्वेश्चन है इसमें से, find the value of, find the value of Find the value of summation n equal to 2 to 50 i to power n plus i to power n plus 1। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और बिल्कुल शॉर्ट में भी होगा, ठीक है ना। हमें ये पता है इसमें से कि हम जब भी आइटा से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं तो हमें ये पता है कि I to power n plus I to power n plus one plus I to power n plus two plus I to power n plus three, ये इक्वल टू जीरो होगा। फोर कॉन्जुगेटिव पावर्स अगर आइटा की दी हुई हैं, sum of integral powers of iota is equal to zero, या फिर कह सकते हैं कि लग-, क्रमागत चार घात अगर दी हुई हैं आई की पावर में, लगातार चार घात होना चाहिए, चाहे वो वन से स्टार्ट हो, चाहे सौ से, चाहे पचास से, चाहे पाँच सौ से, एक हज़ार से, कहीं से भी हो, लगातार होना चाहिए। कॉन्जुगेटिव पावर्स इंटीजर की हैं अगर तो जीरो ही होता है। तो अगर हम उसी बेस पर इसको बना ले जाएंगे तो श्योर है कि बहुत सारा पार्ट जीरो हो जाएगा, बहुत सारा पार्ट इसमें जीरो हो जाएगा। तो एक काम करते हैं इसमें से, अगर हम पूरा डिटेल इसको लिखते हैं, सोचिए, तो पूरा डिटेल लिखने में तो फिर आप इस तरीके से लिखेंगे इसको, और मुझे लगता है कि काफ़ी समय लग जाएगा इसको। क्या लिखेंगे आप, एन इक्वल टू टू से स्टार्ट है तो आप इसको दो पार्ट तो कर सकते हैं, दो पार्ट आप इसको बना सकते हैं, summation n equal to two to fifty I to power n, एक पार्ट ये होगा, दूसरा summation n equal to two to fifty और I to power n plus one, ये दूसरा पार्ट हो गया। दोनों पार्ट को हम जो है थोड़ा सा समेशन के फॉर्म में एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है ना, क्योंकि समेशन का एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हम बता रहे हैं आपको, जिसमें से आइटा का यूज करना है, समेशन का यूज करना है। Question number one, find the value of, find the value of summation, summation n equal to two to fifty I to power n plus I to power n plus one, इसको हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है ना। इसको जब निकालेंगे हम तो एन इक्वल टू टू से समेशन का यूज करना है। अब एक बात आप यहाँ समझ लीजिए कि ये आपको पता ही है कि सॉल्यूशन जब आप इसका बनाएंगे तो डेफिनेटली सॉल्यूशन में एक कॉन्सेप्ट आपको पहले से ही पता है, I to power n plus I to power n plus one plus I to power n plus two plus I to power n plus three, ठीक है ना। Four integral consecutive powers of iota, और ये किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा। ये होगा बच्चों जीरो के इक्वल, ठीक है ना। ये पहले मैं कल की क्लास में बता चुका हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। इसके पहले हमने कल की क्लास में आपको बताया है। ये एक विशेष कॉन्सेप्ट है, यानी लगातार अगर फोर पावर आइटा की कर दी जाए तो वो जीरो हो जाता है, ठीक। ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर मैं इसका यूज करता हूँ इसमें, तब तो मुझे लग रहा है काफ़ी समय लग जाएगा ना। क्यों भाई, अगर ये टू की बजाय हंड्रेड तक भी दिया होता, थाउजेंड दिया होता, तो कहाँ तक आप करते रहेंगे ऐसे, फिर नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए बेस्ट टेक्निक ये है कि पहले तो आप समेशन को अलग-अलग कर दीजिए, n equal to two to fifty I to power n, एक पार्ट ये हो गया, summation n equal to two fifty I to power n plus one, ये सेकेंड पार्ट हो गया। अब अगर हम पूरा एक्सपेंड करते हैं तो आप समझ रहे हैं ना इसको कैसे करना होगा। फिर हमें, फिर हमें करना होगा इस तरीके से कि अगर समेशन हमने फिफ्टी लिया यहाँ पर एन इक्वल टू टू से आई टू पावर एन, तो फिर आई टू पावर वन यहाँ टू से स्टार्ट है तो टू होगा, फिर थ्री होगा, फिर फोर होगा, ऐसे बढ़ते जाएंगे और ये पहुँचेंगे हम लोग फिफ्टी तक, ठीक है ना। अब फिफ्टी तक यहाँ पहुँचेंगे तब तो इसका पूरा कैलकुलेशन करते रहेंगे तो फिर नहीं कर पाएंगे क्वेश्चन को जल्दी। तो बेटर यही है कि हम कुछ ऐसा यूज करें कि जिससे जल्दी हो जाए, ठीक, जल्दी। इस तरीके से आप इसका भी यूज करेंगे। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनिए आप लोग, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है इस तरीके का, ठीक है ना। यहाँ पर वैल्यू कुछ भी बदल सकती है, स्टार्टिंग जो है एन इक्वल टू कुछ भी स्टार्ट हो सकता है, वन से भी, टू से भी, थ्री से भी, इतना ही होगा फिलहाल। यहाँ वन हो सकता है, टू हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, और ऊपर तो वैल्यू कुछ भी हो सकती है, चाहे आप ट्वेंटी रखिए, चाहे हंड्रेड रखिए, चाहे टेन रखिए, चाहे थाउजेंड रखिए, चाहे टू थाउजेंड रखिए, कुछ भी हो सकता है। अब आप सोचिए ज़रा, अगर टू थाउजेंड तक चला गया तो फिर आप इतना बड़ा कैसे कर पाएंगे लेंदी, मुश्किल हो जाएगा करना ना, यही सोच रहे हैं आप इसमें। लेकिन हम इसको बढ़िया से एक ऐसी टेक्निक से बता रहे हैं आपको जिससे आप तुरंत कर पाएंगे। यहाँ पर आपको केवल ये काउंट करना है कि इसमें टोटल टर्म्स कितने हैं। टोटल टर्म्स आप देख रहे हैं टू से स्टार्ट है, वन नहीं है इसमें, यानी फिफ्टी में से एक कम होगा। अगर ये वन से स्टार्ट होता, अगर वन से लेकर के फिफ्टी तक होता ये, तब तो पूरे फिफ्टी टर्म्स होते। लेकिन जब टू से लेकर के फिफ्टी तक हो रहा है तो टोटल टर्म्स कितने होंगे? टोटल टर्म्स होंगे कितने? फोर्टी नाइन, एक कम हो जाएगा, वन इंक्लूड नहीं है, वन इंक्लूड इसमें नहीं है, तो वन कम हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। फोर्टी नाइन बचेंगे। अब फोर्टी नाइन को आप फोर से डिवाइड करिए। क्यों फोर से इसलिए डिवाइड करना है क्योंकि आटा जो है आई की पावर फोर करने पर वन आ जाता है, ठीक। तो यहाँ पर जब हम फोर्टी नाइन को डिवाइड करेंगे फोर से तो रिमाइंडर आपको देखना है बस, क्वेश्चन कितना आया कोई मतलब नहीं है उससे, केवल आप जो है रिमाइंडर को देखिए यहाँ पर तो कितना हो गया बच्चों, ठीक है। रिमाइंडर वन बच रहा है ना इसमें, देखिए फोर वन जा फोर हो जाएगा, फोर टू जा एट, तो एक बच रहा है।
यानी ये रिमाइंडर बचा। बस हमें ज़रूरत होगी रिमाइंडर की। एक बार ध्यान से आप समझ लीजिए, ये समेशन का क्वेश्चन कोई भी आपको मिले, <clears throat> इस टाइप का क्वेश्चन कोई भी आपको मिलता है समेशन का, तो फिर आपको एक ही काम करना है कि सबसे पहले अगर एक ही समेशन है तो नो प्रॉब्लम, दो समेशन है दोनों को सेपरेट कर लीजिए। सेपरेट करने के लिए जो है जहाँ से स्टार्ट है और जहाँ तक गया है summation, total number of terms count कर लीजिए, फोर से डिवाइड करिए और जितना रिमाइंडर बचता है उतना लिख लीजिए। तो रिमाइंडर वन बच रहा है इसमें, तो वन का मतलब ये होगा कि ये जो लास्ट की वैल्यू है वही बचेगी, ठीक है ना। रिमाइंडर जितना बचेगा उतने ही लास्ट के टर्म आपको ले लेना है। तो यहाँ पर बच रहा है फिर कितना हो जाएगा ये, आई टू पावर फिफ्टी, केवल एक बच रहा है, बस यही लास्ट का बचेगा। अब आप सोचेंगे सर कि फर्स्ट का लेंगे कि लास्ट का लेंगे, लास्ट का ही लेंगे। क्यों लास्ट का लेंगे भाई? क्योंकि फोर फोर के ग्रुप बना रहे हैं ना हम, तो फोर फोर के ग्रुप जब बनाते जाएंगे बच्चों तो सब जीरो होता चला जाएगा, क्योंकि इसी का यूज हो रहा है, लेकिन लिखना नहीं है इसको, कॉन्सेप्ट यही है इसका, लेकिन लिखना नहीं है। फोर फोर के जो है, जैसे कि मैं कहूँ कि पूरे फोर्टी नाइन स्टूडेंट्स हैं आप लोग, और मैं कह दूँ कि चार चार के ग्रुप बना के सब लोग अलग होते चले जाओ, तो पहले चार अलग हो गए, फिर दूसरे चार, फिर तीसरे चार, चार ऐसे जो है फोर फोर ग्रुप्स बनते चले जाएंगे। तो लास्ट में जो है फोर्टी एट तक चार चार के ग्रुप बन गए, एक बचेगा उनचासवां, ठीक है ना, लास्ट बचेगा। तो वो कौन सा बचेगा? सीधी सी बात है, लास्ट वाला पचास जो है। अब ये मत कहिए कि उनचासवां बचेगा सर, उनचास नहीं, ठीक है ना, क्योंकि दो से शुरू हो रहा है ना, तो उनचास नहीं, आगे वाला पचास बच रहा होगा। कुल मिला के बिल्कुल छोटी बात है कि जितना रिमाइंडर बच रहा है लास्ट से उतने ही टर्म ले लो, ठीक। तो ये हो गया। अब इसी तरीके दूसरे में आ जाओ, यहाँ पर भी लास्ट से एक ही टर्म लेना है, बात तो वही है ना, चाहे जितने भी यहाँ लिखा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो फिर आई टू पावर फिफ्टी वन हो जाएगा, क्योंकि पचास रखेंगे तो वन आ जाएगा। फिफ्टी को जब डिवाइड करेंगे फोर से, तो फोर से फिफ्टी को डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर टू आ रहा है, तो ये फिर आई स्क्वायर बन जाएगा, ये आई स्क्वायर हो गया, ठीक। यहाँ पर आई क्यूब हो जाएगा, ये आई क्यूब बन जाएगा क्योंकि यहाँ पर थ्री बच रहा है। आई क्यूब की वैल्यू माइनस आई है, इसके पहले वाले लेक्चर में हम बता भी चुके हैं, ठीक है ना। और यहाँ भी हम लिख ही देंगे आपको समझाने के लिए कि आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन होगी, ठीक। और आई क्यूब की वैल्यू होगी, आई क्यूब की वैल्यू बन जाएगी माइनस आई, ये माइनस आई हो जाएगा, ठीक है ना। आई क्यूब की वैल्यू माइनस आई आ जाएगी इसमें, ठीक। ये चीज़ आप समझ लीजिए, दोनों चीज़ें जो है तो यहाँ पर यूज करना है। तो माइनस वन हो गया और माइनस आई, ये आंसर हो गया बच्चों तुरंत। अब ये क्वेश्चन तो एक है, अब आप समझ लीजिए क्वेश्चन तो एक ही है, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन में हेल्प कर देगा पूरा ये कॉन्सेप्ट आपका। ये कॉन्सेप्ट जो है बहुत जगह यूज कर पाएंगे आप। और ये जो टेक्निक मैंने बता दी आपको, ठीक है ना, पूरा कंप्लीट हमने बता दिया कि पूरा लगाएंगे तो ऐसे तो परेशान हो जाएंगे। जब क्लास में आप बताइए अपने स्टूडेंट को तो ऐसे ही बता दीजिए पूरा का पूरा, लेकिन जब आपको एग्जाम में करना हो तो जल्दी से आप ऐसे कर दीजिएगा कि जितना रिमाइंडर बचे उतना ले लेना है, बाकी को सबको छोड़ देना है, उसी को कैलकुलेट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। ओके डियर, तो ये तो जो है आइटा से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, इसको मैंने बताया कल फैक्टोरियल में भी मैंने बताया था वो चीज़ें, ठीक है ना। अब इसके बाद आते हैं जो है कॉम्प्लेक्स नंबर में। तो कॉम्प्लेक्स नंबर में सबसे चीज़ें जो हमने कल मैंने लिखाए थे पूरे टॉपिक्स कि सबसे पहले होगा imaginary number and its properties, दूसरा फिर कॉम्प्लेक्स नंबर और उसकी प्रॉपर्टीज होंगी, और तीसरा नंबर आ जाएगा फिर मॉडुलस, आर्गुमेंट और कंजुगेट की प्रॉपर्टीज जो बहुत ज़्यादा यूज होती ही हैं, ठीक है ना। फिर अगला नंबर होगा स्क्वायर रूट और cube roots of unity, nth roots of unity और लोकस, और फिर फंक्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर। ये मैंने इसके पहले वाले वीडियो में दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर उसको देख लीजिएगा, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें मिलेंगी। अब जरा आते हैं जो है पहले कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं उसमें से क्या लिखा है, लेकिन कुछ कॉन्सेप्ट मैं थोड़ा कॉम्प्लेक्स नंबर के पहले आपको लिखा दूं, उनकी ज़रूरत भी है, वो समझ लीजिए आप इसमें, ठीक है। कॉम्प्लेक्स नंबर, तो कॉम्प्लेक्स नंबर को जो है जनरली रिप्रेजेंट किससे करते हैं ये आपको पता है, z equal to x plus i y से, x प्लस आई वाई से ही रिप्रेजेंट करते हैं। और होता क्या है ये, ये है is a coordinate, coordinate, coordinate of a point in Argand plane, Argand plane. Argand plane का मतलब होता है कि X Y plane, X Y plane, ठीक है ना। Complex number z x plus i y से रिप्रेजेंट होता है, ये एक कोऑर्डिनेट है किसी पॉइंट का अर्गेंड प्लेन पर, ठीक है ना, एक्स वाई प्लेन जिसको हम कहेंगे। तो फिर अगर मैं बात करूं कहाँ कहाँ हो सकता है ये, ये देखिए आप इसमें, ठीक, ये हो गया एक्स एक्सेस, ये हो गया वाई एक्सेस, ये ओरिजिन, ठीक है ना। अब इसमें आप क्या करेंगे, इसमें जो है अगर यहाँ पर जेड है तो डेफिनेटली दोनों के दोनों रियल, इसको हम कहेंगे रियल, ठीक है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि रियल जेड कितना है तो रियल जेड होगा कॉम्प्लेक्स नंबर का एक्स, इमेजिनरी जेड कितना होगा, इसको हम कहेंगे वाई, ठीक है ना। तो वाई को इमेजिनरी एक्सेस कहा जाता है, वाई को इमेजिनरी एक्सेस कहते हैं और एक्स एक्सेस को रियल एक्सेस कहते हैं, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है। तो जो एक्स एक्सेस का कोऑर्डिनेट होगा, यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट होगा, वो एक्स एक्सेस के अलोंग होगा, और जो इमेजिनरी पार्ट होगा वो वाई एक्सेस के अलोंग होगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो दोनों का साइन सेम होगा, ठीक। तो इसमें से अगर हम कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे तो एक बात आपको हमेशा याद रखनी है कि कॉम्प्लेक्स नंबर केवल और केवल एक कोऑर्डिनेट है किसी भी पॉइंट का, जो कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर होगा तो दोनों ही टर्म्स इसके रियल एंड इमेजिनरी पॉजिटिव होंगे। अगर सेकंड में होगा तो फिर फर्स्ट निगेटिव और सेकंड पॉजिटिव होगा। थर्ड में अगर होगा तो दोनों के दोनों निगेटिव होंगे। फोर्थ में अगर होगा तो फिर पहला पॉजिटिव और दूसरा निगेटिव होगा, ठीक। अगर एक्स एक्सेस में हुआ जेड तो प्योरली रियल होगा और इमेजिनरी पार्ट जीरो होगा। निगेटिव एक्सेस में हुआ एक्स एक्सेस में तो फिर माइनस होगा ये एक्स और दूसरा पार्ट जीरो होगा। प्योरली इमेजिनरी है तो फिर वाई एक्सेस में होगा जीरो कामा वाई। निगेटिव में है अगर वाई एक्सेस में तो जीरो कामा माइनस वाई ये, और अगर ओरिजिन पर है तो फिर जीरो और जीरो ही होंगे दोनों। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नाइन, नाइन प्लेस हैं जो कॉम्प्लेक्स नंबर हो सकता है, इसके अलावा और कहीं भी नहीं होगा डियर। आप ये समझ करके चलिए कि हंड्रेड परसेंट जो है बस केवल इसी नाइन प्लेस पर ही होगा, चाहे जहाँ भी होगा। अगर आपने केवल इतनी बात को बढ़िया समझ लिया तो मुझे लग रहा है बहुत सारे क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। नहीं ट्रिक अगर याद रही तो पूरा कॉन्सेप्ट लगा करके भी आप सॉल्व कर देंगे। तो ये तो कॉम्प्लेक्स नंबर का खास कॉन्सेप्ट हुआ कि एक कोऑर्डिनेट है पॉइंट का, उसमें रियल जेड क्या होगा, इमेजिनरी जेड क्या होगा, कहाँ कहाँ बिलोंग करेगा, एक्स एक्सेस वाई एक्सेस में कहाँ पर होगा, ये सब चीज़ें जानना ज़रूरी है, ठीक है ना। अच्छा, एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, बहुत सारे बच्चों का जो है कमेंट उसमें आया था कि सर जो है अदर सब्जेक्ट का कब शुरू होगा, तो 18 से जो है 18 मई से सभी विषयों के, ठीक है ना, क्लासेस शुरू हो जाएंगे, बैचेस शुरू हो जाएंगे। आप जल्दी से जल्दी इनरोल कर लीजिए, ठीक है ना, एडमिशन ले लीजिए आप, ठीक, बहुत बेहतरीन रहेगा, ज़बरदस्त रहेगा, ठीक है ना। आपको ये फीलिंग ज़रूर आएगी कि हमारा बेस्ट तैयार हो रहा है, सबसे बेस्ट, ठीक है ना। पहली बात तो ये। कुछ बच्चों ने ये भी पूछा था कि सर जो है हिंदी में पढ़ाएंगे आप कि इंग्लिश में पढ़ाएंगे, तो मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि हिंदी इंग्लिश दोनों ही रहेगा, दोनों चीज़ में जो भी आपको ठीक लगे उसका यूज करते रहिए। और मैथ में तो आप वैसे भी जानते हैं कि मैथ में जो है ज़्यादातर इंग्लिश ही रहती है, सब कुछ इंग्लिश से ही लिखना है भाई, साइन थीटा कॉस थीटा ये सब हम लोग किस में लिखेंगे, एक्स वाई जेड इंग्लिश में ही लिखेंगे, हिंदी थोड़ा बहुत रहती है तो क्वेश्चन भी हिंदी में आपको मिलता रहेगा, इंग्लिश में भी मिलता रहेगा, दोनों चीज़ें, और बताते हुए हम हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेंगे जो है, ठीक है ना। हाँ ये बस है कि जैसे बोर्ड में हम कुछ चीज़ें लिख रहे हैं तो हिंदी भी लिख देंगे, इंग्लिश भी लिख देंगे, ये होता रहेगा, ठीक है ना। ये अब रही बात बाकी सब चीज़ की, तो बाकी जो है आपको वहाँ पर नंबर्स पूरे दिए हुए हैं, वहाँ पर फ़ोन करके पूरी की पूरी आप जानकारी वहाँ ले सकते हैं, फ़ीस क्या है, कैसे क्या है, कुछ बच्चों ने ये भी पूछा था, ठीक है ना। वहाँ सब चीज़ें आपको पूरी जानकारी ऑफिस में जो है फ़ोन करके आप बात कर लीजिएगा, सब बता देंगे, ठीक है ना, ये चीज़। तो चलिए फिर आते हैं अपने कॉन्सेप्ट में। तो ये तो जो है कॉम्प्लेक्स नंबर का डिटेल आपने पढ़ लिया, लेकिन इसमें कुछ चीज़ अभी और भी होगी, वो ये कि अगर प्रॉपर्टीज है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, कोऑर्डिनेट है, एक पॉइंट है, तो कभी भी दो पॉइंट बराबर होंगे तो श्योर है दोनों के कोऑर्डिनेट सेम होना चाहिए, ठीक। लेकिन पॉइंट तो पॉइंट होता है ना जीरो रेडियस का, जीरो रेडियस का होता है तो डेफिनेटली बराबर ही होंगे ना सब, ग्रेटर देन लेस देन तो नहीं हो सकता। तो फिर यहाँ पर यही कंडीशन आ जाएगी कि अगर क्वेश्चन में लिखा है कि z equal to x plus i y, ठीक है ना, और ये जीरो हो रहा है, तो डेफिनेटली रियल पार्ट भी जीरो होगा और इमेजिनरी पार्ट भी जीरो होगा। कई क्वेश्चन ऐसे भी बनते हैं जब कहा जाता है प्योरली रियल या फिर प्योरली इमेजिनरी, तो वहाँ पर आप ज़रूर ध्यान रखें कि प्योरली रियल में इमेजिनरी पार्ट को जीरो करते हैं और प्योरली इमेजिनरी में रियल पार्ट को जीरो कर देते हैं उठा करके। वो सब क्वेश्चन मिलेंगे आपको, लेकिन थोड़ा सा पहले मैं कॉन्सेप्ट आपको बता दूं जिसकी थोड़ा बहुत ज़रूरत भी है आगे, तो कॉन्सेप्ट भी चलता रहेगा साथ में और क्वेश्चन के साथ ट्रिक भी चलती रहेंगी, ठीक है ना। और बेहतरीन तरीके से हम लोग बिल्कुल शुरू करेंगे ज़बरदस्त तरीके से अठारह मई से जो है। लेकिन इसके पहले भी जो आपको मिल रहा है वो बहुत परफेक्ट मिल रहा है, ये भी ध्यान रखिए, ठीक है ना। इसके पहले वाला भी वीडियो आप ज़बरदस्त तरीके से देख लीजिए और ये भी, क्योंकि इनमें बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, कुछ नया भी। दूसरा नंबर इसकी प्रॉपर्टी जब आएगी तो अगर जेड वन इक्वल टू हमारे पास है ए प्लस आई बी और जेड टू इक्वल टू है हमारे पास एक्स प्लस आई वाई, तो फिर अगर हम Z one equal to Z two कर दें तो डेफिनेटली दोनों को बराबर करना होगा हमें। अब दो पॉइंट अगर बराबर हैं तो फिर इसका मतलब आप समझ लीजिए कि रियल पार्ट रियल के इक्वल होगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी के इक्वल होगा। ये आपको ध्यान रखना है, रियल रियल के इक्वल और इमेजिनरी इमेजिनरी के इक्वल होगा, ठीक है ना। ये चीज़ आप समझ करके रखिए इसमें। और थर्ड एक इसका ये है कि अगर कभी ये लिख के आ जाए कि Z one greater than Z two है तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है ना। Z two greater than Z one है बिल्कुल नहीं होगा, केवल इक्वल हो सकता है, ठीक है ना, क्योंकि कोऑर्डिनेट है, पॉइंट है, तो पॉइंट इक्वल हो सकता है, ठीक है ना, लेकिन छोटा बड़ा बिल्कुल नहीं हो सकता। अब इसी कॉन्सेप्ट से एक क्वेश्चन बन जाएगा, इसी कॉन्सेप्ट से एक क्वेश्चन बन जाएगा। ये देखिए, if A plus I B A plus I B greater than C plus I D is meaningful then, अगर ऐसा है, यानी ये मीनिंगफुल है, ये तो कॉम्प्लेक्स नंबर है भाई, तो मीनिंगफुल कैसे हो सकता है? आप कहेंगे सर अभी भी तो बता रहे हैं आपकी ग्रेटर देन लेस देन होता ही नहीं कभी। बिल्कुल सही बात है, कभी होते नहीं, लेकिन इसमें लिखा है मीनिंगफुल लिखा हुआ है। अगर मीनिंगफुल लिखा है तो फिर क्या कंडीशन होनी चाहिए? क्या बी इक्वल टू डी होना चाहिए, या फिर बी ग्रेटर देन डी होना चाहिए, या फिर B plus D equal to zero होना चाहिए, या फिर B square plus D square equal to zero होना चाहिए। तो अब इस क्वेश्चन को ज़रा देखिए थोड़ा ढंग से आप। कॉन्सेप्ट वही है लेकिन क्वेश्चन नया हो गया। क्या नया हो गया? एक कॉम्प्लेक्स नंबर दूसरे कॉम्प्लेक्स नंबर से बड़ा कभी नहीं होता है, लेकिन इसने कहा कि ये मीनिंगफुल होगा। अगर ये मीनिंगफुल हमें बनाना है इसको, तो डेफिनेटली बी और डी को जीरो करना होगा। क्या करना होगा आपको? ए और सी रियल हैं तो ये तो हो सकता है, ठीक है ना, लेकिन ये वाले पार्ट का हम बी और डी का यूज नहीं कर सकते। ये पॉसिबल है, ए ग्रेटर देन सी हो सकता है, लेकिन बी और डी अगर गायब कर दें हम, ठीक है ना, A greater than C if B equal to D equal to zero, अगर ये जीरो कर दें हम तो आसानी से A greater than C meaningful हो गया, डेफिनेटली हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि बी ग्रेटर देन डी तो होगा ही नहीं, इक्वल टू डी तो होगा ही नहीं, ठीक है ना, बी प्लस डी जीरो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि भाई बी और डी तो नेगेटिव पॉजिटिव भी वैल्यू हो सकती है, जीरो हो सकता है ना, दोनों जीरो तो नहीं हुए, इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि दोनों जीरो होंगे, दोनों जीरो होंगे जरूर, लेकिन इसमें डी वाले पार्ट में डी वाला तभी पॉसिबल है जब बी भी जीरो, जीरो हो और डी भी जीरो हो, यानी बी तब डी वाला जो है तभी पॉसिबल है जब दोनों पार्ट बी और डी जीरो हो। क्यों जीरो हो? ये आप जानते हैं कि X square plus Y square equal to zero तभी हो सकता है जब एक्स भी जीरो हो और वाई भी जीरो हो, अदरवाइज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि स्क्वायर कभी जीरो से छोटा हो ही नहीं सकता, जीरो होगा या फिर जीरो से बड़ा होगा, तो इसका मतलब ये भी पॉजिटिव होगा, ये भी, बी भी पॉजिटिव, डी भी पॉजिटिव, ठीक है ना, तो माइनस आएगा नहीं तो जीरो कैसे हो सकता है फिर? तो फिर एक ही साधन बच रहा है हमारे पास कि बी भी और डी भी दोनों के दोनों जीरो हो जाएं, तो ये आंसर हो गया। मतलब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था वो, लेकिन एक क्वेश्चन बहुत जानदार क्वेश्चन इसमें लगा जिसको आपको थोड़ा सा बस समझना था।
कि हम इमेजिनरी पार्ट को जीरो कर दें तो अपने आप ये मीनिंगफुल हो जाएगा, सेटिस्फाइड माना जाएगा, ठीक है ना। तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर की जो तीन प्रॉपर्टीज आप लोगों ने पढ़ा, मेन कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा, अब इसके बाद आर्गुमेंट, कंजुगेट, मॉडुलस की प्रॉपर्टी भी आती चलेंगे साथ में, तो क्वेश्चन के साथ हम लोग उनको बताते चलेंगे, करते चलते हैं, ठीक है ना। तो आ जाइए ज़रा क्वेश्चन पर जो है, ठीक, ये रहा क्वेश्चन नंबर वन। देखिए, ये point Z moves on Argand plane diagram, Argand diagram in such a way that mod, mod z minus three i is equal to two, then its locus. Hindi में भी लिखा है देखिए कि एक बिंदु, ठीक है ना, अर्गेंड प्लेन का मतलब है X Y plane, X Y plane में इस तरीके से गति करता है कि इस इक्वेशन को सेटिस्फाइड करता है, तो फिर उसका लोकस क्या बनेगा। अब यही पर कॉन्सेप्ट एक आ गया, यानी क्वेश्चन के साथ आपको कॉन्सेप्ट भी पूरा मिल रहा है, ठीक है ना, उसमें बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, और साथ में ट्रिक भी मिल रही है। तो जब हम इसका सॉल्यूशन करेंगे तो सॉल्यूशन में क्या कंडीशन होगी इसमें ज़रा देखिए, mod z minus a, if mod z minus a is equal to r, then z must be a circle, ठीक है ना, z must be a circle, ये हो गया। बस एक ही प्रॉपर्टी में हमारे पास आंसर आ गया, तुरंत हो गया, ये एक सर्कल होगा, यानी एक छोटी सी प्रॉपर्टी बस ये हमें पता थी कि जब भी ऐसा कोई लिखा होगा तो सर्कल होगा ये, ठीक है ना। अब ज़रा हम इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता देते हैं आपको कि किस तरीके से वैसे भी लगाया जा सकता है, ये भी आप समझ लीजिए, ठीक है ना, ये भी ज़रूरी है जानना। तो ये तो एक सिंपल वे में हो गया कि इस, हमें पता हो गया कि mod z minus three i दिया हुआ है और इक्वल टू टू है, इज ए सर्कल, ये सर्कल हो गया, ठीक, ये पता हो गया बिल्कुल कि हमें सर्कल है। लेकिन अगर सपोज करिए कि ये थ्योरी अगर आपको ना याद रहे, ठीक है ना, ये तो एक कॉन्सेप्ट है, एक फैक्ट है जो है कि अगर ऐसा लिखा होगा तो श्योर है, ये सेंटर है इसका जीरो कामा थ्री, ये सेंटर है और रेडियस टू है, जीरो कामा थ्री सेंटर है इसका और रेडियस टू है। तो अगर हम इसको ऐसे ना लगा पाएँ तो फिर हम दूसरे मेथड का यूज कैसे करेंगे, जेड की जगह पर पुट कर देंगे x plus I y, x plus I y minus three i. अब रियल एक साथ कर लेंगे, रियल एक साथ करिए बच्चों इसमें और इमेजिनरी एक साथ, तो x plus I y minus three equal to two. अब आप जानते हैं इसको कि ये मॉडुलस है तो सीधी सी बात है कि मॉडुलस रूट के अंदर आएगा, real square plus imaginary square, ये आपको पता ही है कि अगर z equal to x plus I y होगा तो फिर मॉड जेड इक्वल टू होगा real x square plus y square, ये होगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको मिलेगी इसमें से, ठीक। तो यहाँ पर भी वही कंडीशन लग जा रही है कि जब हम इसका स्क्वायरिंग करेंगे तो रूट को स्क्वायर करके ही साथ में कर दीजिए, टाइम वेस्ट मत करिए इसमें। तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा y माइनस थ्री का होल स्क्वायर और इक्वल टू ये हो जाएगा फोर बच्चों। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर रेडियस आपको सब चीज़ें दिख रही हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से कि रेडियस भी मिल गया आपको, सेंटर भी मिल गया सर्कल का, सेंटर भी आपने देख लिया, सेंटर है जीरो कामा थ्री और रेडियस है, रेडियस है हमारे पास टू, पहले से लिखा है तो सब चीज़ें पहले से ही पता है। तो एक मेथड ये रहा जाए, अगर हम पूरा एक्सप्लेन करके लगाएंगे तो ऐसा लगाएंगे, अगर आपको देख करके तुरंत सेकंडों में करना है तो ऐसे कर देंगे। यानी अगर अपने स्कूल कॉलेज में जब आप मास्टर बन जाएंगे तब आपको ऐसे बताना होगा, वहाँ पर आप ट्रिक मत बताइएगा, बाद में बताएंगे ट्रिक, लेकिन पहले ऐसे कराएंगे, ठीक। तो अगर भूल भी रहे हैं आप तो पूरा ऐसे कैलकुलेट कर लीजिए, और अगर याद आ रहा है तो सेकंड में लगा दीजिए, लेकिन एग्जाम में याद रहना तो ज़रूरी है, थोड़ा जल्दी भी करना है हमें, ठीक है ना। ये चीज़ तो सर्कल का हुआ, ये कॉन्सेप्ट भी हो गया और साथ में पूरा एक्सप्लेनेशन जो है ट्रिक के द्वारा भी हो गया, ठीक है ना। अब चलिए जरा आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, the number of solution of the equation mod of z minus one equal to mod of z minus two equal to mod of z minus i, ठीक है ना। ये है समीकरणों की संख्या कितनी होगी, समीकरणों के हल की संख्या कितनी होगी। समाधान का मतलब हल, ठीक है ना, समाधान का मतलब है हल, ठीक है। समाधान, सॉल्यूशन, दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। तो फिर इसमें हमारे पास ये एक बढ़िया सा जो है एक इक्वेशन लिखा हुआ है, इक्वलिटी दी हुई है, है ना। लेकिन पहले इस इक्वलिटी को आप समझ लीजिए, खास बात इसमें क्या है, और मैं उसको सॉल्यूशन में ही लिखा रहा हूँ साथ में, अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है। वो ये है कि mod of z one minus z two is distance, distance between z one and z two. Mod of z one minus z two का मतलब है कि जेड वन और जेड टू के बीच की दूरी, ठीक है ना। जेड वन अगर यहाँ है और जेड टू यहाँ है तो ये हो गई डिस्टेंस, ठीक है ना, दूरी हो गई है। तो पहली बात तो ये प्रॉपर्टी आपके मन में हमेशा रहनी चाहिए। मैंने पहले कहा था आपसे कि एक कोऑर्डिनेट है, एक पॉइंट है, तो अगर हम जेड वन जेड टू को लेट कर लें, x one y one x two y two, तो डिस्टेंस का फार्मूला बना देगा बच्चों, यहाँ पर सीधे वही बनेगा और कुछ भी नहीं।
ठीक है। तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि अगर हम इस प्रॉपर्टी का यूज करें इसमें, ठीक है ना, अब इसको देखो अगर सॉल्व करोगे तो फिर काफ़ी समय लगेगा, और सॉल्व करने का बेसिक कॉन्सेप्ट वही है कि z की जगह पर हम x प्लस आई वाई रख दें। तो जब x प्लस आई वाई रख देंगे तो सॉल्व करके मॉडुलस का यूज करके दो इक्वेशन बनाएंगे, एक बनेगा पहले इन दोनों में, ठीक है, और दूना, दूसरा फिर इन दोनों में बना लेंगे आप, या फिर इस तीसरे में भी बना लेंगे। तो ऐसे अगर दो इक्वेशन तीन इक्वेशन बना के सॉल्व करेंगे तो उतना बेस्ट करने का जो है कोई मतलब नहीं है, टाइम वेस्ट मत करिए, ठीक है ना। जब कभी पढ़ाने का नंबर आए तब ज़रूर आप बताइए उसको। मेथड वही है जैसे अभी मैंने किया मॉडुलस का यूज करके, लेकिन यहाँ पर आप समझ लीजिए कि z से वन की दूरी, z से टू की दूरी, z से आई की दूरी, यानी फिक्स चीज़ है, z फिक्स है, वो नहीं बदल रहा कभी। बाकी वन टू और आई कहाँ हो सकता है, वन टू आई कहाँ पर हो सकता है, वन टू आई कहाँ पर होगा, वन यहाँ पर होगा, श्योर है, इस जगह वन होगा, इस जगह वन होगा, इस जगह कहीं टू होगा और इस जगह आई होगा, ठीक, वाई एक्सेस में। मतलब बिल्कुल कोऑर्डिनेट का यूज ज़बरदस्त करिए कॉम्प्लेक्स नंबर में, बहुत बढ़िया लगेगा आपको। कॉम्प्लेक्स नंबर में कोऑर्डिनेट का यूज भरपूर करिए तो अच्छा से अच्छा क्वेश्चन तुरंत बनता चला जाएगा, देर नहीं लगेगी बिल्कुल ही जो है, ठीक है। तो फिर आते हैं चलिए इसमें, अब जेड कहाँ रखा जाए कि इन तीनों से बराबर दूरी पर हो जाए, तो सीधी सी बात है कि जेड को भाई एक जगह फिक्स कर दो कहीं पर भी, ठीक है ना, कहीं भी एक जगह फिक्स कर दो जहाँ भी हो, दूरी बराबर हो जाए इस जगह, ठीक है ना, इस जगह फिक्स कर दो। जैसे आपने फिक्स किया तो अब ये दूरी, ये दूरी और ये दूरी तीनों के तीनों बराबर हैं, ये तीनों बराबर हो रही हैं, तो जेड यहाँ पर, मतलब जेड को हिला डुला नहीं सकते आप, हिला डुला नहीं सकते बिल्कुल, फिक्स जगह पर होगा एक ही पॉइंट पर, क्योंकि अगर एक से आप दूसरी तरफ ले गए तो किसी से बड़ा हो जाएगा और किसी से छोटा हो जाएगा। इसका मतलब है कि ओनली वन सॉल्यूशन, कितना आ गया, only <clears throat> one solution, only one solution. ध्यान रखना है आपको, अगर ये, ये ट्रायंगल भी बनाएगा, सामने दिख भी रहा है आपको, इन तीनों पॉइंट को मिला दिया जाए तो ट्रायंगल बन जाएगा। मतलब इस क्वेश्चन में देर लगाने की जरूरत नहीं है, ये समझाने के लिए तो मान के चलिए मैं इतने देर आपको समझा रहा हूँ कि जिससे आप पूरा अच्छी तरह समझ जाएं, लेकिन आप देखते ही समझ सकते हैं। यहाँ पर कोई भी वैल्यू बदल दी जाए, लेकिन अगर ऐसे तीन केसेस हैं तो समझ लीजिए कि वो एक फिक्स पॉइंट होगा, जेड एक फिक्स पॉइंट होगा, ठीक है ना, Z is a fix point, fixed point, ठीक है ना, बिल्कुल फिक्स्ड पॉइंट है वो, कहीं भी बदलेगा नहीं। अब आप ये कह सकते हैं कि सर ये तीन जो है दिया हुआ है, तीन मॉडलस हैं, तो आपने तो ऐसा कर दिया, लेकिन अगर कहीं दो मॉडलस होते तो फिर आप क्या करते, ठीक है ना। तो अगर हम दो मॉडलस होते तो हम क्या यूज करते भाई, ये भी समझ लीजिए।
दो मॉडलस होते तो फिर हम क्या यूज कर देते, जैसे mod z minus i equal to mod z plus i, ये होता। तो फिर z से माइनस आई की डिस्टेंस और z से प्लस आई की डिस्टेंस, ठीक है ना, बराबर है। इसका मतलब है कि फिर हम यहाँ पर ले लेते इसको z को आई पर, यहाँ ये आई हो जाएगा, ये माइनस आई हो जाएगा, ठीक है ना। तो z इन दोनों से बराबर दूरी पर ले जाएंगे तो एक्स एक्सेस पर ही होगा, तभी दोनों से बराबर दूरी पर होगा। यहाँ से यहाँ की दूरी ये बराबर होना चाहिए, ओरिजिन के जितना ऊपर उतना नीचे। तो फिर इसका सॉल्यूशन जानते हैं क्या आ जाता, इसका सॉल्यूशन आ जाता है एक्स एक्सेस। और अगर नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछता तो फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशन बन जाता, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। ये, ये आपको ध्यान रखना है। हालांकि अभी क्वेश्चन आपको मिलेंगे बहुत सारे ऐसे, ठीक है ना, लेकिन समझ करके रखिए कि अगर केवल दो मॉडलस दिए हैं z one minus z two, ठीक है ना, तो फिर एक सीधा सीधा स्ट्रेट लाइन ही बनाता है। और ये स्ट्रेट लाइन यानी इससे तीन क्वेश्चन मिल रहे हैं आपको। पहला ये मिल रहा है कि अगर ये लिख करके आ जाता है इस तरीके से और कह देता कि लोकस क्या होगा, तो आप कह सकते हैं कि एक स्ट्रेट लाइन होगा। दूसरा कह देता कि इक्वेशन क्या होगा, तो आप कह सकते हैं कि y इक्वल टू जीरो होगा, एक्स एक्सिस होगा, ठीक है ना। ये चीज़ें नंबर ऑफ सॉल्यूशन कहता तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन, बहुत सारे पॉइंट होंगे ना, एक्स एक्सिस में किसी पॉइंट से मिलाते चलेंगे तो हमेशा बराबर ही डिस्टेंस आती चली जाएगी, राइट। तो इसके अकॉर्डिंग मैंने एक चीज़ आप लोगों को और बता दिया ये। अब आ जाते हैं बेटा नेक्स्ट में, अगला नंबर क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड ये देखिए, कल मैंने ऐसा ही क्वेश्चन कराया था इसके पहले वाले लेक्चर में। यहाँ पर वन प्लस कॉस था और यहाँ पर वन माइनस कॉस थीटा है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन आप समझ लीजिए इसका कॉन्सेप्ट, फिर हम लोग तुरंत शॉर्ट ट्रिक में आ जाएंगे, लेकिन पहले एक कॉन्सेप्ट समझिए कि कैसे कर लेना है इसको। तो इसका कॉन्सेप्ट अगर हम पूरा लाते हैं इसमें से तो कैसे बनेगा ये देखिए। इसमें कॉन्सेप्ट की बात जब हम करें तो हमारे पास one plus one minus cos theta plus i sine theta ये, और अपान में one minus cos theta minus i sine theta ये है, ठीक है ना, ये हमारे पास है। तो इसको हमें सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई करके लाना है। तो ट्रिग्नोमेट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा वन माइनस कॉस थीटा का मतलब क्या होता है। वन माइनस कॉस थीटा का मतलब होगा टू साइन स्क्वायर Two sine square theta by two, ये होगा। अगर वन प्लस कॉस थीटा होता है, इसका मतलब होगा two cos square theta by two. ये दोनों यूज कर सकते हैं, जहाँ पर जो मिलेगा वो यूज कर लेंगे। साइन थीटा कितना होगा? साइन थीटा होगा two sine theta by two into cos theta by two, ये होगा, ठीक है ना। तो पहले मैं पूरा एक्सप्लेन करा देता हूँ कि अगर आप कहीं नहीं शॉर्ट ट्रिक याद रहा तो आप पूरा कर पाएँ इसको। अब जल्दी से रख दीजिए यहाँ पर, ठीक है ना। तो जब जल्दी से हम इसमें रखेंगे तो क्या बनेगा, देखिए यहाँ पर पूरा एक्सप्लेनेशन इसका। वन माइनस कॉस थीटा का मतलब हुआ कि two sine square theta by two, right. दूसरा plus i two sine theta by two cos theta by two, अपान में इसी तरीके से अपान में भी होगा two sine square theta by two minus i two sine theta by two into cos theta by two, ये होगा, ठीक। ये चीज़ बन गई यहाँ तक। अब ज़रा इधर आ जाते हैं, कुछ कॉमन दिख रहा है आपको, two sine theta by two दोनों में कॉमन दिख रहा है, तो two sine theta by two common लेंगे आप, तो बचेगा इसमें इधर साइन थीटा बाई टू और इधर बचेगा plus i cos theta by two, ये बच रहा है। और अपान में two sine theta by two common लेंगे तो यहाँ बच रहा है साइन थीटा बाई टू और यहाँ बच रहा है minus i cos theta by two, ठीक है। ये कैंसिल आउट हो गया, ये कैंसिल आउट दोनों। अब ये बच रहा है बच्चों, तो इससे ऐसा करते हैं आई को कॉमन ले लेते हैं बाहर। जैसे आई को बाहर कॉमन लाएंगे तो इधर वन अपान आई आएगा, ठीक है ना। ये मैंने बताया था इसके पहले वाले लेक्चर में, इसीलिए तो मैं बोलता हूँ कि जो है अगर आपने पहला लेक्चर मिस किया है तो उसको ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि कई चीज़ें उससे मिलेंगी, उससे रिलेटेड ही आ जाएगा। मैथ में होता ही है ये बच्चों, मैथ में जो है एक ऐसा पोर्शन है कि एक टॉपिक आपने पढ़ लिया उसका यूज कहीं नहीं होगा, ऐसा कभी नहीं होगा, कहीं ना कहीं यूज होता ही रहेगा। बल्कि नाइन्थ टेंथ का ही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी कभी ना कभी लगता ही रहता है। वही बात तो है कॉमन लेने वाली, तो आई कॉमन लिया आपने बाहर, जैसे आई कॉमन लेंगे तो यहाँ से कॉस थीटा बचेगा, कॉस थीटा बाई टू, यहाँ वन अपान आई आ जाएगा क्योंकि यहाँ तो है नहीं, तो वन अपान आई की वैल्यू क्या होती है, वन अपान आई की वैल्यू होती है माइनस आई, तो यहाँ माइनस आई बन जाएगा, minus i cos theta by two यानी साइन थीटा बाई टू, ठीक है ना। इस जगह साइन थीटा बाई टू बन जाएगा।
ये हो गया अपान में, ठीक है ना। अपान में देखिए ज़रा इसको, अपान में यहाँ पर जो है आई कॉमन लेंगे इस जगह, ठीक है। अपान में अगर इस जगह आई कॉमन लेंगे आप तो यहाँ पर आई कॉमन आएगा, लेकिन माइनस आई कॉमन ले लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। माइनस आई कॉमन लेंगे तो क्या बनेगा यहाँ पर देखिए, माइनस आई कॉमन लेने पर बनेगा ये कॉस थीटा। तो आ जाइए इसमें देखिए जो आपने अभी ये पढ़ा, तो अगर हम जो है उस वाले पार्ट में हमने आई कॉमन लिया था, हमने देखा कि आई कॉमन लिया तो हमारे पास बच रहा था कॉस थीटा बाई टू और minus i sine theta by two, ये बच रहा था, ठीक, इतना बच रहा था भाई, ठीक है ना। एक मिनट ज़रा इसको मैं सही लिख दूं बच्चों, cos theta by two minus sine theta by two ये बच रहा था। और इसके बाद अपान में हमने माइनस कॉमन लिया तो माइनस आई कॉमन लिया तो ये बन गया था cos theta by two plus i sine theta by two, ये बच रहा था। तो ये तो आई कैंसिल कर दीजिए, माइनस हो गया। अब आपको अच्छी तरीके से पता है कि पिछली क्लास में हमने कहा था कि अगर इसमें ऐसा कभी बने, यहीं पर मैं लिख देता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा, समझ लीजिए इसको। यहाँ cos, cos theta plus i sine theta upon cos theta minus i sine theta equal to, ये हो जाता है बच्चों कॉस प्लस है ना ऊपर, तो cos two theta plus i sine two theta minus में हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस में हो जाएगा। और ध्यान रखिए अगर यहाँ पर ये यहाँ माइनस होता, यहाँ प्लस होता, माइनस ऊपर होता तो यहाँ माइनस आ जाएगा। इस चीज़ को हमने पिछली क्लास में बताया भी था, फिर मैंने बता दिया कि एक बार आप फिर समझ लीजिए उसको। तो जो उसमें जो वैल्यू बनी है हमारे पास वो क्या बन करके आई है, वो बन करके आई है बच्चों कि ऊपर बन रहा है cos theta by two minus i sine theta by two और अपान में बन रहा है cos theta by two minus i sine theta by two, ये बन रहा है बच्चों, प्लस का नीचे बन रहा है, माइनस का ऊपर बन रहा है, लेकिन यहाँ टोटली माइनस कॉमन है ये पूरा, ठीक है ना। तो इसमें जो वैल्यू जो आएगी वो क्या आ जाएगी, कॉस थीटा आएगी, इसका two times theta by two का दो गुना करेंगे हम तो कॉस थीटा आ जाएगा, लेकिन माइनस का रहेगा और ये माइनस पहले से रहेगा, तो फिर ये बनेगा बिल्कुल माइनस कॉस थीटा और प्लस I sine theta, ये बन जाएगा, ठीक है ना। ये ध्यान रखिए आप, ये अगर ये माइनस ना होता तो cos theta minus I sine theta बनता, लेकिन इस माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कॉस माइनस का हो जाएगा और साइन प्लस का हो जाएगा। अब ये मैंने केवल आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए पूरी चीज़ें बता डाली कि पहले वाले का यानी इसका एक्सप्लेनेशन शॉर्ट में कैसे करके लाते हैं, डिटेल से कैसे करके लाएंगे। फिर इसके बाद इसका भी यूज़ हमने बता दिया कि ये कैसे जल्दी से कर लेंगे इसको, ठीक है ना। ये अब, अब चाहें तो आप याद रखिए, अब, अब जो ये लिखा हुआ है इसकी एक ही वैल्यू होगी माइनस में cos theta plus I sine theta, मतलब अब कुछ सेकंड भी नहीं लगाना है आपको, कुछ भी नहीं लगाना है। अब सीधे जो है मतलब अब सवाल हो रहा है, देखिए अभी तक जो मैंने आपको बताया वो पूरा कॉन्सेप्ट था पूरा कि किस तरीके से पूरा, अगर हम भूल भी रहे हैं तो पूरा डिटेल ले आएँ, लेकिन अगर ये छोटी चीज़ भी याद रखते हैं तो इस क्वेश्चन को जल्दी कर ले जाएंगे और कॉन्सेप्ट भी आपको पूरा समझ में आ गया। तो अब इसको जानते हैं बेटा, अब इसकी वैल्यू तुरंत कर देना है, एक ही चीज़ सिंपल सब, बिल्कुल सिंपल, ठीक है ना, बिल्कुल सिंपल हो गया ये, बिल्कुल सिंपल सॉल्यूशन। अब है इसका सॉल्यूशन, ये जो पूरी वैल्यू दिख रही है आपको, ये बन जा रहा है minus cos theta plus I sine theta whole power ten, बस ये बन जा रहा है पूरा। लेकिन यहाँ पर जो है थीटा की जगह क्या लिखा है, थीटा की जगह पर क्या है, pi by ten, pi by ten है तो पाई बाई टेन रख देंगे इसमें हम, लेकिन पहले डी मोइवर लगा देते हैं। तो ऐसा करिए पहले माइनस को कॉमन ले लीजिए, तो जब माइनस की पावर टेन कॉमन लाएंगे तो पॉजिटिव ही बनेगा वो, बस यहाँ माइनस हो जाएगा। तो ये बनेगा कॉस थीटा की जगह पाई बाई टेन और टेन भी आ गया साथ में, पाई बाई टेन, ये हो गया डी मोइवर, ठीक है ना। क्या लगा रहे हैं बच्चों हम, by De Moivre, De Moivre theorem. De Moivre theorem को भी हम लिख देते हैं, अब समझ लीजिए इसको क्या मतलब है इसका, ठीक है ना। डी मोइवर थ्योरम का मतलब है इसमें कि अगर आप पोलर फॉर्म को, ठीक है ना, पोलर फॉर्म यही होगा cos theta plus I sine theta, इसकी पावर अगर एन है तो हम एंगल को, कल भी मैंने बताया था, आज फिर देख लीजिए, तो एंगल को जो है हम ये पावर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हो जाएगा cos n theta plus I sine n theta, ये बन जाएगा, ठीक है ना, एन थीटा आ जाएगा ये, ठीक, ये चीज़ बन जाएगी इसमें, ठीक है ना। ये अब वही कंडीशन यहाँ पर भी हो जा रही है कि जब यहाँ पर लिखेंगे आप तो डायरेक्ट हो गया ये, ठीक है ना, ये बन गया सीधे कितना, क्या बना ये, माइनस की पावर टेन हो गया था उसमें, तो बन जाएगा सीधे cos pi into pi by ten, ten into pi by ten, ठीक है ना।
Cos ten into pi by ten, ठीक, माइनस रहेगा I sine ten into pi by ten, ये हो गया बच्चों। तो ये टेन कैंसिल आउट हुआ, इससे भी कैंसिल आउट हुआ। साइन पाई की वैल्यू आप जानते हैं, साइन पाई कितना होगा, जीरो होगा, लेकिन कॉस पाई माइनस वन होगा, तो ये वैल्यू बन गई माइनस वन और वो पूरा का पूरा पार्ट जीरो हो गया, ये आंसर आ गया, ठीक, माइनस वन ऑप्शन बी। इस तरीके से, मतलब एक छोटे से पार्ट में आपने देखा कि ये पूरी चीज़ आपने पढ़ा, लेकिन दस सेकंड का था। इसकी वैल्यू हमें पता है कि माइनस कॉस थीटा, ठीक है ना, इसको मैं एक बार आप लोगों को फिर से समझा देता हूँ, ज़रा देख लीजिए, है ना, फिर से पिछले क्लास में मैंने बताया था, लेकिन एक बार फिर समझिए इसको ज़रा। हमारे पास दो ट्रिक्स हैं इसमें से, चाहे तो आप इसको नोट के फॉर्म में लिख सकते हैं। <clears throat> नोट नंबर वन, अगर कभी भी वन प्लस कॉस थीटा आता है plus i sine theta upon में one plus cos theta minus i sine theta, तो इसकी वैल्यू आप तुरंत लिख देंगे cos theta plus i sine theta, ठीक है ना, टाइम बर्बाद नहीं करना आपको। फिर दूसरे नंबर पर, अब यहाँ पर इन दोनों में ध्यान रखिएगा, इन दोनों में खास बात आप ये ध्यान रखिएगा कि अगर यहाँ माइनस है और यहाँ पर प्लस है तो ऊपर माइनस है तो यहाँ भी माइनस कर दीजिएगा, ये हो गया, ठीक। और दूसरे पर आते हैं हम लोग, अगर इसी में <clears throat> इसी में अगर वन माइनस कॉस थीटा हो जाए और प्लस आई साइन थीटा, अभी और बदलेंगे वो भी मिलेंगे क्वेश्चन, लेकिन पहले अभी ये दोनों आप नोट कर लीजिए, ठीक है ना। मैंने कल बताया भी था कि कितने चार केस बनेंगे इसमें, यही वन प्लस वन माइनस किसके साथ आ जाएगा, आई के साथ आ जाएगा और साइन बाहर हो जाएगा, तो नया बनेगा, लेकिन बनेंगे यही दोनों जो लिख रहे हैं मैं, इन्हीं को इंटरचेंज करके आपको लाना होगा इसमें। <clears throat> One minus cos minus i sine theta, ठीक है ना, तो ये बन जाएगा minus cos theta, cos theta plus i sine theta, ये बनेगा, ठीक है ना। ये दोनों कॉन्सेप्ट हैं जो बहुत जल्दी से ऐसे क्वेश्चन को करा देते हैं, ये आपको ध्यान रखना है इसमें। अब आ जाते हैं ज़रा नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर ये देखिए, जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो minimum value of mod z और मॉड जेड माइनस वन, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कॉम्प्लेक्स नंबर में मॉड जेड का मतलब है, मॉड जेड का मतलब है कि ओरिजिन से जेड की डिस्टेंस, ठीक है ना। मॉड जेड का मतलब है ओरिजिन से जेड की डिस्टेंस, ठीक। यहाँ से ओरिजिन से जेड की डिस्टेंस, जेड यहाँ पर है, ओ यहाँ पर है, तो इसी को कहा जाएगा mod Z. Distance between origin to Z को ही कहा जाएगा मॉड जेड। ये ज़रूर आप ध्यान रखें, ठीक है ना, बिल्कुल अच्छी तरीके। इसका मतलब है कि मॉड जेड का मतलब हुआ कि ओरिजिन से जेड की डिस्टेंस, और जेड माइनस वन का मतलब हुआ कि जेड से वन की डिस्टेंस। तो हमारे पास तीन वैल्यू मिल गई। तीन वैल्यूज कैसे? तीन वैल्यूज ये मिली, एक मिला ओरिजिन, ठीक है ना, एक मिला ओरिजिन, ये हो गया। दूसरा मिला फिर जो है जेड, यहाँ कहीं होगा, फिर वन यहाँ कहीं होगा, सपोज करिए, या इसी में मान सकते हैं कहीं, लेकिन ऐसे भी मान लीजिए आप, चाहे जैसे भी। ये देखिए यहाँ पर हो गया जेड और यहाँ हो गया वन। अगर ये तीनों कोलिनियर हो जाएं, ओरिजिन, जेड और वन, तो समझ लीजिए कि मिनिमम डिस्टेंस होगी। और अगर कहीं अलग-अलग हो जाए, ठीक है ना, आपने पढ़ा है ट्रायंगल में, ठीक है ना, जैसे ट्रायंगल हमने लिखा ये, तो अगर हम ए बी सी ये कहें कि A B plus B C minimum कब होगा, जब तीनों के तीनों कोलिनियर हो जाएं। A B plus B C minimum तभी होगा जब तीनों के तीनों कोलिनियर हो जाएं, एक ही लाइन में हो जाएं, और अलग-अलग रहेंगे तो ज़्यादा रहेगा, ठीक। तो वही बात यहाँ पर है कि ओरिजिन से जेड की डिस्टेंस ये हुई और जेड से वन की डिस्टेंस ये हुई, तो अगर तीनों एक ही लाइन में हैं तो फिर मिनिमम वैल्यू होगी, तब फिर मिनिमम वैल्यू होगी इसकी, ठीक है ना। तो फिर ओरिजिन से जेड की वैल्यू कितनी आ गई, कितना सिंपल क्वेश्चन बन गया बच्चों। Minimum mod Z plus mod Z minus one कितना हो गया ये, कितना हो गया ये, इक्वल टू वन, आंसर हो गया। बिल्कुल ये कॉन्सेप्ट है बच्चों जो आपने पढ़ा। देखिए आपने पढ़ा कि मॉड जेड क्या है, ओरिजिन से जेड की डिस्टेंस है ये, पहली बात। दूसरा, अगर कोई भी तीन नंबर एक ही लाइन में होंगे, कोलिनियर होंगे, तो समझ लीजिए कि कोलिनियर हैं तो फिर उनकी डिस्टेंस मिनिमम होगी। कोलिनियर, कोलिनियर का मतलब संरेखी, एक ही रेखा में, ठीक है ना। तो हमने वो डायग्राम भी बता दिया आपको, यहाँ पर भी पूरा डायग्राम और आंसर आ गया। अब आ जाते हैं ज़रा नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन सामने है आपके, देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर आपके पास लिखा हुआ है, आर्गुमेंट इतना, क्वेश्चन में है आर्गुमेंट इतना, सॉल्यूशन में आ जाइए इसके, ठीक है ना। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में है हमारे पास अर्ग जेड माइनस टू upon z plus two equal to pi by three, ये हो गया। अब ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, इनमें से कौन सा, तो आप हमेशा के लिए एक फैक्ट याद रख लीजिए बिल्कुल, ठीक है ना, इज रिप्रेजेंट ए सर्कल, हमेशा सर्कल ही बनाएगा ये, आंसर हो गया तुरंत ही, ठीक है ना, सर्कल ही बनाएगा। लेकिन इसका फैक्ट क्या है, इसका फैक्ट है बच्चों, इसका फैक्ट कॉन्सेप्ट ये है, if z equal to x plus i y then arg z minus z one upon z minus z two equal to क्या, अल्फा, ठीक है ना, not equal to zero and n pi, then, ठीक है ना, z equal to is a circle, क्या बनेगा बेटा ये, ये हो गया, ठीक है, बन जाएगा सर्कल। ये कंडीशन जब भी होगी हमारे पास z equal to x plus i y, ठीक है ना, z माइनस जेड वन, इसको मैं एक बार फिर से अलग से लिख देता हूँ, ठीक है ना, यहाँ से मैं हटा करके आ जाते हैं बच्चों हम दूसरे स्लाइड में कि कैसे करना है, इसको ज़रा देख लीजिए, ठीक। ये fact if arg z minus z one, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर हो सकता है, z minus z two equal to alpha but not equal to zero and n pi, ना तो जीरो हो ना एन पाई हो, then z is a circle, बिल्कुल फिक्स है, सर्कल ही होगा ये, ये फैक्ट है, तुरंत आ गया, इसको याद रखना है। अब जेड वन जेड टू की जगह कुछ भी हो जाए, जो है three one two I two I कुछ भी हो जाए साथियों, होगा यही, ठीक है ना, हमेशा सर्कल होगा। अब आप ये कह सकते हैं कि सर हम अगर इसको पूरा लगाना चाहें तो बिल्कुल पूरा लगाने वाली बात भी बता देते हैं हम इसमें। पूरा अगर आपको लगाना है तो कैसे लगाएंगे, पूरा लगाने के लिए आपको लेट करना है z equal to x plus i y, ठीक है ना, x plus i y let करेंगे और लिखेंगे यहाँ पर अर्ग, ठीक है ना, इस जगह आपको लिखना है अर्ग Z x plus i y और माइनस टू अपान में x plus i y plus two और equal to pi by three. क्या होता है, अर्ग का मतलब ही होता है टेन इनवर्स, तो उधर चला जाएगा, ठीक है ना। लेकिन इधर पहले आप a plus I B form में, स्टैंडर्ड फॉर्म में बना लीजिए, तो क्या बनेगा अर्ग, यहाँ पर देखिए एक्स माइनस टू हो जाएगा, ये रियल है, ठीक है ना, और प्लस आई वाई बचेगा, इधर एक्स प्लस टू हो जाएगा और बचेगा प्लस आई वाई, ये हो गया equal to pi by three. अब पहले इसको ए प्लस आई बी बना लीजिए। ए प्लस आई बी जब इसको बनाएंगे, ठीक है ना, तो ए प्लस आई बी बनाने में इसके कंजुगेट का मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर, ठीक है ना, तो नीचे बन जाएगा इसी का स्क्वायर बनेगा, A square plus B square बनता है हमेशा। हमेशा इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप एक्स प्लस आई वाई और into x minus i y करेंगे तो इसका आंसर हमेशा x square plus y square ही आता है, ठीक है ना, हमेशा यही आएगा, a square plus b square, क्योंकि I square equal to minus one हो जाता है। ठीक, ये बात समझ में आ गई। तो फिर यहाँ पर आ जाइए अब, इसमें यहाँ पर जब आप इसके माइनस का मल्टीप्लाई ऊपर कर देंगे, ठीक है ना, तो माइनस का मल्टीप्लाई करने के बाद अपने आप ए प्लस आई बी का बन जाएगा और ये है पाई बाई थ्री, ठीक है ना। तो इधर वाला पोर्शन उधर चला जाएगा, यानी टेन पाई बाई थ्री हो जाएगा, और यहाँ लेंगे रियल, यहाँ इमेजिनरी अपान रियल, क्योंकि टेन थीटा आर्गुमेंट का मतलब आपको पता ही है, आर्गुमेंट आप जान ही रहे हैं, क्या लिखा जाता है, tan inverse y imaginary upon x, y upon x, और ये होता है थीटा के इक्वल, तो टेन इधर लाएंगे तो इधर वाई अपान एक्स बचेगा, यानी इमेजिनरी अपान रियल। इस तरीके से इसको कैलकुलेट कर लेंगे और बन करके आ जाएगा सीधा सीधा इक्वेशन आ जाएगा सर्कल का, ठीक है ना, सर्कल का इक्वेशन बन जाता है तुरंत। तो अब ये आगे आप कर भी सकते हैं, इसमें कुछ नहीं है, क्योंकि ए प्लस आई बी का अगर आपको लगाना है कभी पूरा तो कर सकते हैं, ज़रूरत नहीं है उसकी अभी, ठीक है ना, लेकिन फिर भी करना चाहें तो कैलकुलेट करके ला सकते हैं उसको, लेकिन लगाने का तरीका वही है। हालांकि फिर भी एक बार मैं पूरा डिटेल आपको समझा ही देता हूँ, इसमें तो कर ही देता हूँ पूरा, देख लीजिए। तो हम कंजुगेट का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है ना, तो कंजुगेट का मल्टीप्लाई जब करेंगे तो यहाँ रहेगा अर्ग, ठीक, और यहाँ पर जो है एक्स प्लस टू, यहाँ पर जो है एक्स माइनस टू है, ठीक है ना, अर्ग X minus two plus I Y, ये हो गया एक पार्ट। और नीचे क्या था, X plus two plus I Y का मल्टीप्लाई, तो X plus two minus I Y का मल्टीप्लाई, ठीक, ये हो जाएगा इसका कंजुगेट। और नीचे बन जाएगा एक्स प्लस टू का whole square plus Y square, ये हो गया बच्चों, और equal to pi by three, ये बनेगा, ठीक है ना। अब इसमें से आप देख रहे हैं जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो दोनों में रहेगा अपान में, जब इमेजिनरी अपान रियल करेंगे तो ये दोनों में ही रहेगा क्योंकि अपान में है, तो ये तो बना ही रहेगा, है ना। केवल ऊपर वाला ही बस पार्ट लेने की ज़रूरत है, ऊपर वाले में इमेजिनरी अपान रियल लिख लीजिए, बस ख़त्म कहानी इसकी तुरंत। ये देखिए इमेजिनरी, तो ये बनेगा imaginary x minus two minus I Y, और इधर आई एक्स प्लस टू यानी वाई एक्स प्लस टू, ये हो गया बच्चों इमेजिनरी पार्ट पहला, फिर x minus two minus I Y तो माइनस हो जाएगा, ठीक, वाई और एक्स माइनस टू, ये बन गया, ठीक है। और अपान में इसका रियल पार्ट, तो रियल क्या होगा, रियल से रियल का मल्टीप्लाई, तो एक्स स्क्वायर माइनस टू यानी फोर बना, इमेजिनरी से इमेजिनरी का मल्टीप्लाई, ठीक है ना, इमेजिनरी से इमेजिनरी का मल्टीप्लाई ये तो minus I square Y square बन गया, तो ये बन गया तुरंत यहाँ पर प्लस वाई स्क्वायर, ये हो गया बच्चों, और equal to tan pi by three, tan pi by three. इतना बड़ा करने की ज़रूरत एग्जाम में नहीं है, अभी आपको ज़रूर जानना है सब ये। तो ये देखिए यहाँ वाई एक्स है और ये भी वाई एक्स है, कैंसिल हो जाएगा, यहाँ टू वाई बच रहा है और यहाँ बच रहा है कितना, प्लस टू वाई, तो फोर वाई हो गया, ठीक, ये बन जाएगा फोर वाई और x square plus Y square minus four, ये बचा, ठीक है। यहाँ पर हो गया फोर वाई अपान में x square plus Y square minus four equal to tan pi by three की वैल्यू रूट थ्री, ये हो गया बच्चों। तो root three x square plus Y square minus four और माइनस फोर वाई कर देते हैं, इधर ले आते हैं इसको, equal to zero, is a circle. ये देखिए x square Y square circle बना दिया, दोनों का कॉफिशिएंट सेम है। अब इतना बड़ा आप लोग स्कूल में अपने पढ़ाने में, अपने छात्रों को बताने में ज़रूर करिएगा, ठीक है ना, पूरा। लेकिन जो मैंने ट्रिक बढ़िया सा बताई है वो भी एक फैक्ट है, ट्रिक भी कह सकते हैं, फैक्ट भी कह सकते हैं, उसको आप ज़रूर तैयार रखिए कि जिससे आप जल्दी कर लें उसे। अब आ जाते हैं ज़रा नेक्स्ट क्वेश्चन में।
ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर mod of z plus four less than equal to three है तो mod of z plus one की मिनिमम ग्रेटेस्ट, ठीक है ना, ये ग्रेटेस्ट है बच्चों, ठीक, greatest, greatest and least, minimum और मैक्सिमम वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है ना। तो एक यहाँ पर कॉन्सेप्ट है, उसको पहले आप समझ लीजिए। कॉन्सेप्ट इसका क्या है, कॉन्सेप्ट एक मैं डायग्राम से भी आपको बताऊंगा और इसमें भी। कॉन्सेप्ट इसका ये है कि कभी भी हम mod z plus z one plus z two की वैल्यू निकालें अगर मैक्सिमम, तो वो होगी mod z one plus mod z two, ठीक। और अगर मिनिमम निकालें तो फिर वही वैल्यू माइनस में आ जाएगी, ये हो गया, ठीक। इसको आपको थोड़ा सा याद रखना है, पहली बात तो ये, ठीक है ना। तो अगर इस बेस्ड पर हम क्वेश्चन को लगाएं तो ज़रा देखिए कैसे लगेगा, तुरंत ही तुरंत आ जाएगा। लगा दीजिए, हमें वैल्यू निकालनी किसकी है, किसकी, जेड प्लस वन की। तो स्टार्टिंग आप जेड प्लस वन से ही करिए, जेड प्लस वन से स्टार्ट करेंगे आप, लेकिन जेड प्लस फोर की वैल्यू दी है हमारे पास तो बनाना वही है। मतलब ऐसा क्वेश्चन जब भी आ जाए कभी, एक फिक्स कॉन्सेप्ट है, इस फार्मूले को लगाना है, ठीक है ना। लेकिन जो वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है उसका यूज करेंगे और उसमें उतना ही प्लस माइनस कर देंगे जितने की यहाँ ज़रूरत है, जो गिवन है हमारे पास, जिससे हम उसका यूज कर सकें। तो इसमें आप जेड प्लस फोर कर दीजिए। तो आपने जेड प्लस फोर तो कर दिया भाई, ये तो अच्छी बात है, लेकिन यहाँ तो प्लस वन ही था ना, तो फिर माइनस थ्री करिए, ये ये लीजिए। अब ये बन गया जेड वन, ठीक है ना, ये बन गया जेड वन और ये बन गया जेड टू। बस अब आपको यहाँ पर रख देना है mod of z plus four और plus mod of minus three, ये सेम कंडीशन यहाँ पर भी रख देना है आपको। मॉड के अंदर mod of z plus four और minus mod of minus three, ये हो गया साथियों। अब इसको शॉर्ट में फिर से वही लिख दीजिए, फिर से आप कुछ और लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब जेड प्लस वन ही बन रहा है तो बना रहने दीजिए और वैल्यू लिख दीजिए। जेड प्लस फोर की वैल्यू हमारे पास थ्री है और ये भी थ्री आ गया तो थ्री थ्री सिक्स हो गया, ये हो गया। इधर वाले में यहाँ भी थ्री है और ये भी थ्री हो जाएगा तो थ्री माइनस थ्री हो गया, तो ये वैल्यू आ गई जीरो और वो वैल्यू आ गई सिक्स, ठीक है ना। तो पहले ग्रेटेस्ट पूछा है तो सिक्स हो गया और मिनिमम पूछा है तो जीरो हो गया, आंसर हो गया इसका, ठीक है ना। बढ़िया सा मेथड है एक, बिल्कुल सिंपल तरीके से ये आप लगा सकते हैं। अच्छा, दूसरा एक कॉन्सेप्ट और समझ लीजिए इसका, वो भी जान लीजिए कैसे लगाएंगे इसको। हमेशा ध्यान रखना है आपको कि जब भी जेड प्लस ए लिख करके आ जाए तो वो सर्कल होता है, मैं बता चुका हूँ आपको। तो जेड प्लस फोर लिखा है ना, तो जेड प्लस फोर इक्वलिटी हटा दीजिए, इनइक्वलिटी और इक्वलिटी बनी रहने दीजिए, ठीक है ना। ये हो गया थ्री। ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, ये अभी आज ही की क्लास में मैंने बताया आपको। जेड प्लस फोर, सेंटर इसका फोर हो, माइनस फोर होगा, यानी कि एक्स एक्सेस पर, और रेडियस थ्री होगी। तो बस फटाफट सेकंडों में तुरंत बना दीजिए, एक सर्कल बनाइए, जल्दी से एक लाइन ऐसे ड्रा कर दीजिए, एक्स एक्सेस, सेंटर इसका लिख दीजिए यहाँ पर, सेंटर इसका हो गया minus four, C minus four comma zero. अब रेडियस थ्री है इसकी, यहाँ तक ए तक थ्री है रेडियस इसकी, बी तक भी थ्री है रेडियस इसकी, ठीक है ना। तो ज़रा सोचिए, माइनस फोर में अगर थ्री ऐड कर दें तो ये पॉइंट हमें क्या मिलेगा, ये पॉइंट माइनस थ्री में, एक्स एक्सेस में माइनस फोर है, थ्री डिस्टेंस आगे बढ़िए आप, तो माइनस फोर में थ्री आगे चलेंगे तो माइनस वन मिल जाएगा, माइनस वन जीरो, वाई तो जीरो ही होगा। माइनस थ्री और पीछे आएंगे तो वाई एक्सेस में आपको क्या मिल जाएगा, माइनस सेवन कामा जीरो। ये बात आप समझ गए होंगे शायद, लेकिन फिर भी मैं एक बार और एक्सप्लेन करता हूँ। अगर कभी भी इस क्वेश्चन को हमें ज्योमेट्रिकल लगाना है, दूसरा मेथड है ये, तो ध्यान रखिए कि जो भी यहाँ लिखा है, अगर यहाँ रियल लिखा है plus three plus two plus four minus two minus plus जो भी लिखा हुआ है, तो एक्स एक्सेस में सर्कल बना दीजिए, एक्स एक्सेस को खींच दीजिए। अगर यहाँ आई भी लिखा होता तो फिर आई में खींच दीजिए, यानी वाई एक्सेस में बना दीजिए सर्कल को, वर्टिकल खींच दीजिए। खींचने के बाद सेंटर लिख दीजिए, जितनी रेडियस है उतनी डिस्टेंस आगे काउंट कर लीजिए, यानी डिस्टेंस जोड़ दीजिए भाई उतनी, पीछे वाले में उतनी माइनस कर दीजिए। जब इतना मिल जाए तो फिर आ जाइए जो हमें वैल्यू निकालनी है। हमें वैल्यू चाहिए mod Z minus minus one, ऐसे बनाइए आप। इसका मतलब क्या है, डिस्टेंस जेड वन से माइनस वन की डिस्टेंस, इसका मतलब है जेड वन से माइनस वन की डिस्टेंस, यही आपको निकालना है, ठीक है ना, ये निकालना है आपको, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। तो बस हो गया, इसका मतलब है कि जेड यहाँ पर घूम रहा होगा, यहाँ सब जगह राउंड कर रहा है, जैसे कि एक ही बहुत बड़ा ग्राउंड होता और इसमें कोई एक जो है, एक कोई घोड़ा घूम रहा है चारों तरफ, या कोई एक स्टूडेंट घूम रहा है चारों तरफ, ठीक है ना, और चारों तरफ घूम रहा है और मैं ए पर खड़ा हूँ, ठीक है ना, मैं ए पर, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं ए पर खड़ा हूँ और राउंड में चारों तरफ घूम रहा है वो स्टूडेंट, तो जब मेरे पास आ जाएगा तो मेरे से उसकी डिस्टेंस जीरो हो जाएगी, और जब उस किनारे पहुँचेगा डायमीटर के जस्ट अपोजिट तो फिर मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी। तो सीधी सी बात है, यहाँ देख सकते हैं आप, जब यहाँ पर होगा तो मिनिमम तो जीरो आ गया, जब यहाँ पर होगा इतना डिस्टेंस कवर कर लेगा तो मैक्सिमम इक्वल टू सिक्स हो जाएगा। ये आंसर हो गया। ये दूसरा मेथड है बच्चों, दो मेथड हमने आपको बता दिया, बड़े आराम से इनको कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अच्छा, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आ जाइए ज़रा इस क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन में इसमें लिखा हुआ है कि जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है जो कि सर्कल में जो है वन बाई टू रेडियस में है। मतलब क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि ये सर्कल है और जो कि वन बाई टू रेडियस में है, यानी mod z equal to one by two हो गया। क्वेश्चन में ये बोल दिया इसने कि mod z equal to one by two है, ठीक, इतना इसने कह दिया है कि जेड ऐसी जगह पर बिलोंग कर रहा है जो वन बाई टू रेडियस का सर्कल है। चलिए ठीक है इतना। अब जो है दूसरे वाले पार्ट को आते हैं जिसको निकालना है कि वो किस रेडियस में होगा। तो हमारे पास लिखा हुआ है वो minus one plus four Z, ये रहा बच्चों। अब ये equal to Z one let कर लेते हैं। हमने कहा नहीं कि मैथ में बहुत ज़रूरत है लेट करने की। जेड वन लेट कर लिया, अब इसको मॉडलस दे दीजिए आप, तो जेड वन हो गया, ये हो गया इसमें, ठीक है ना। अब एक काम करिए, जेड पहले इसको उधर ले जाइए, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है ना, क्योंकि हम जल्दी कर पाएंगे इसमें। तो हमारे पास है mod z equal to one by two और दूसरा है minus one plus four z equal to Z one equal to Z one, ये हमने लेट कर लिया, ठीक। तो माइनस वन को उधर ले जाइए तो जेड वन प्लस वन हो गया, इक्वल टू बच रहा है फोर जेड। अब मॉडलस ले लीजिए, तो जेड वन प्लस वन और मॉडलस लेंगे तो फोर को बाहर करिए, मॉड जेड हो गया। मॉड जेड की वैल्यू आपको पता ही है कितनी है, वन बाई टू, तो टू आ गया, यानी रेडियस टू दिख रही है, देखिए आपके सामने बन गया, रेडियस टू आ गई। ये वैल्यू बड़े आराम से हो गया, ये वैल्यू हमारे पास दी हुई है, इक्वेशन वन हमारे पास है, और दूसरे को केवल एक ही काम करना था बच्चों, लेट कर लेंगे। जैसे लेट करेंगे तो जेड दिया है ना मॉड जेड, तो बाकी सब उधर ट्रांसफर कर दीजिए जिससे मॉड जेड बरकरार हो जाए, बचे हुआ हमारे पास, बस आंसर आ जाएगा। एक अच्छा सा क्वेश्चन है, तुरंत बन जाएगा, ठीक। अब आते हैं ज़रा नेक्स्ट क्वेश्चन में।
ये देखिए एक फंक्शन का क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स का कह रहा है integration x equal to zero to hundred arg mod z d x कितना होगा, ठीक है ना। तो आ जाइए सॉल्यूशन में इसके, हमारे पास है इंटीग्रेशन जीरो टू हंड्रेड अर्ग, वो भी ग्रेटेस्ट इंटीजर में, मॉड जेड डी एक्स, ये वैल्यू हमें चाहिए। तो हम अर्ग जेड तो जानते हैं ना, अर्ग जेड क्या होगा, मॉड जेड कितना होगा, मॉड जेड तो होगा ये x square plus y square, ये रियल है, एज रियल। अगर ऐसा है तो फिर अर्ग मॉड जेड की वैल्यू क्या होगी, जीरो। आपने पढ़ा है ना, बताया भी है मैंने। यहाँ पर रियल में जीरो, यहाँ पर रियल में पाई, यहाँ पर पाई बाई टू इमेजनरी में प्योरली इमेजनरी, यहाँ पर माइनस पाई बाई टू, ये होता है, ठीक है ना, ये चारों पहले, ठीक। तो अगर मॉडुलस लिखा है तो वो तो रियल है, और रियल का आर्गुमेंट हमेशा जीरो होगा क्योंकि पॉजिटिव होगा। इसका मतलब ये जीरो आ गया, हंड्रेड। आर्गुमेंट लगाने के बाद भी जीरो ही रहेगा ना ये। कितनी जल्दी हो गया क्वेश्चन, देखिए एक छोटी सी बात थी और आंसर आ गया हमारा, <clears throat> ये हो गया, ठीक। अब आ जाते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये देखिए ज़रा next question cube roots of unity का है। क्वेश्चन में कह रहा है कि alpha beta gamma real numbers हैं, ठीक है ना, one omega omega square cube roots of unity हैं, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। अब ज़रा क्वेश्चन का कमाल देखो बच्चों, ठीक है ना, देखो ज़रा क्वेश्चन का कमाल कितनी जल्दी हो जाता है। देखने में क्या जटिल लग रहा है कि यार हम अल्फ़ा बीटा क्या रियल माने, क्या वैल्यू रखें, कैसे करें, सब ये दुनियादारी कुछ कभी ना कभी छोड़ी जाती है। किसी क्वेश्चन को जल्दी करने के लिए हमें कुछ ऐसा भी काम करना है कि जैसे हम जल्दी कर लें। तो हमने लेट कर लिया कि अल्फ़ा बीटा और गामा इक्वल टू वन, ठीक, gamma equal to one. One जब लेट किया हमने तो हमारे पास बच गया one omega plus omega square और प्लस ओमेगा स्क्वायर, ये हो गया। दूसरा बीटा भी वन है, plus omega square plus omega plus omega. अब हमें पता है ना कि one plus omega plus omega square की वैल्यू हमेशा जीरो होती है, तो फिर ये वाला पार्ट जीरो हो गया, ये वाला पार्ट जो है यहाँ से यहाँ तक का पार्ट जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, तो बचा हमारे पास कितना, ओमेगा स्क्वायर और अपान में ओमेगा, ये हो गया। तो कैंसिल आउट हो करके आ गया ओमेगा, ये कट जाएगा इससे, ओमेगा आंसर आ गया। देखा आपने कितनी जल्दी हो गया क्वेश्चन, बिल्कुल भी देर नहीं लगी, तुरंत फटाफट क्वेश्चन को फिनिश कर दिया गया, बहुत ही आसान तरीके से हो गया। ठीक, अब आ जाते हैं ज़रा नेक्स्ट में। हम्म, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं साथियों जिनमें पूछा जाता है नंबर ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है ना। तो जब नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछा जाए तो क्या करना है आपको, आपको पता है कि z इक्वल टू तो एक ही वैल्यू होती है x plus i y, z equal to हमेशा x प्लस आई वाई ही रहता है, ठीक है ना, हमेशा x प्लस आई वाई रहेगा। मॉड जेड स्क्वायर आपको पता ही है, जेड स्क्वायर भी समझ करके रखिए आप, जब हम जेड स्क्वायर निकालेंगे तो इसकी बहुत ज़रूरत है। एक्स प्लस आई वाई का होल स्क्वायर होगा तो एक्स स्क्वायर बना, आई स्क्वायर में माइनस हो जाएगा, plus two i x y, ये होगा। और मॉड जेड स्क्वायर का तो पता ही है आपको कि एक्स स्क्वायर होगा प्लस वाई स्क्वायर होगा, ठीक है ना, ये होगा। इसलिए इसमें आ जाइए, अब दोनों को इक्वेट करना है तो एक्स स्क्वायर हो गया माइनस वाई स्क्वायर हो गया, ये एक रियल पार्ट है, ठीक है ना, और plus two i x y और प्लस मॉड जेड का x square plus y square equal to zero. अब आप देख सकते हैं ये वाई स्क्वायर तो कैंसिल आउट हो रहा है, तो हटा दो बेटा इसको, टू एक्स स्क्वायर ऐड कर दो तो टू एक्स स्क्वायर हो गया और टू आई एक्स वाई भी हो गया, ठीक है ना। तो टू कॉमन लेके कट कर दीजिए, तो केवल x square plus two x y, क्योंकि वाई स्क्वायर तो कैंसिल आउट हो रहा था तो मुझे करना ही करना पड़ेगा उसको, ठीक है ना। तो फिर आपके पास बच रहा है कितना, पूरा हम लिख भी देते हैं एक बार, टू एक्स स्क्वायर हो रहा है और plus two i x y हो रहा है इक्वल टू जीरो। तो टू एक्स आप कॉमन ले लीजिए, तो फिर एक्स प्लस, ठीक है ना। अब एक बात और, यहाँ पर इसकी भी ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर कटने के बाद इतना बचा था हमारे पास, वाई कट गया तो फिर इतना बच ही रहा है। तो जब ये जीरो के बराबर हो रहा है तो फिर हम रियल इक्वल टू जीरो कर देंगे और इमेजिनरी भी जीरो कर देंगे। तो two x square equal to zero हो गया और दूसरा, ठीक है ना, दूसरा जीरो हो जाएगा कितना, two x y equal to zero.
ये हो गया। तो इससे तो हमेशा x इक्वल टू ज़ीरो ही आएगा। अब इससे x इक्वल टू ज़ीरो आ जा रहा है तो इससे तो बहुत सारा हो सकता है भाई, x से तो ज़ीरो परफेक्ट हो गया, तो फिर y बिलोंग्स टू आर हो सकता है, कुछ भी वैल्यू हो सकती है। ये तो बहुत हो गया ना, यानी वाई एक्सेस में हो गया पूरा का पूरा, ये तो पूरा बच्चों वाई एक्सेस में बन गया, ठीक है ना, ये वाई एक्सेस में बना ये यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर वाई एक्सेस में हुआ, एक्स इक्वल टू ज़ीरो सब जगह है यहाँ पर, और वाई कुछ भी वैल्यू ले लेंगे, इसका मतलब हो गया इनफाइनाइट सॉल्यूशन। बहुत छोटा सा क्वेश्चन कितना बढ़िया बन गया, देख रहे हैं आप। मॉड जेड स्क्वायर की वैल्यू रख दी, ठीक है ना, जेड स्क्वायर की वैल्यू रख दी और सामने कैलकुलेट किया तो फट से, अब यहाँ से गलती हो जाती है, एक्स इक्वल टू ज़ीरो है तो वाई इक्वल टू भी ज़ीरो होगा, लेकिन बच्चे इसी चक्कर में इसको लिख देंगे वन लिख देंगे, जबकि बिल्कुल नहीं, गलत हो जाएगा, क्योंकि वाई इक्वल टू ज़ीरो नहीं, एक्स ज़ीरो है तो वाई तो कुछ भी हो सकता है ना, जो भी आप चाहें रख सकते हैं उसमें, ठीक है ना। ओके डियर, चलिए फिर अब मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है ना। तब तक आप इसको कंप्लीट कर लीजिए। अगर आपने फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा है तो मैं एक बार फिर से आपको बता दे रहा हूँ, उसको भी ज़रूर देख लीजिए। और अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है ना, नए कॉन्सेप्ट नए ट्रिक के साथ, ठीक। Okay, thank you.